जय हिंद दोस्तों, वेलकम टी नाइन स्कूल. दोस्तों आज बात करेंगे एक ऐसे जबरदस्त अपडेट्स के बारे में जिससे भारत को आने वाले समय में एक बड़ा फायदा मिल सकता है। दोस्तों नंबर वन बात तो ये है कि दुनिया में अगर कोई सबसे बड़ा शत्रु इस समय पर भारत का है तो वो चीन में है, इसमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है। पाकिस्तान है, लेकिन दोस्तों पाकिस्तान से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो इतना टुच्चा सा देश है कि भारत कभी भी किसी भी तरह से उसे हरा सकता है। लेकिन दोस्तों वास्तव में चीन एक बहुत ही शक्तिशाली देश है क्योंकि इस समय पर अमेरिका जैसे देश भी चीन से थर्रा रहे हैं, कांप रहे हैं, डर रहे हैं। लेकिन दोस्तों इस सब के बीच जहां जहां पर किसी भी तरह से इस समय पर चीन का नुकसान होता है वहां पर भारत को कंफर्म रूप से बड़ा प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। और आज एक ऐसे न्यूज अपडेट्स के बारे में बात कर रहे हैं हम। हाल फिलहाल में हमने देखा ही होगा दोस्तों बहुत सारी खबरें कि चीन चारों तरफ से ताइवान को घेर रहा है, क्योंकि चीन की फितरत पहले से यही रही है कि उसके आसपास के जितने भी छोटे देश हैं उन्हें कब्जाया जाए। सबसे पहला उदाहरण हमें मिलता था तिब्बत का। तिब्बत को उस समय पर चीन ने कब्जा लिया था क्योंकि तिब्बत की हेल्प करने वाला उस समय पर कोई भी नहीं था। दूसरे नंबर पर दोस्तों आता है अभी ताइवान को ये घेरने की कोशिश कर रहा है, हालांकि उसके लिए चीन वन चाइना पॉलिसी बोलते हुए ताइवान को घेरने की कोशिश कर रहा है। श्रीलंका को हाल फिलहाल में बर्बाद करने में चीन का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। पाकिस्तान के बहुत सारे पोर्ट चाइना ने ऑलरेडी कब्जाए हुए हैं, हम सभी इस बात को मानते हैं। यानी आसपास के जितने भी छोटे देश हैं उन सभी को चीन बुरी तरह से इस समय पर परेशान कर रहा है। हालांकि ताइवान किसी भी तरह से यहां पर हारने के लिए तैयार नहीं है। अब दोस्तों श्रीलंका और पाकिस्तान की बात अलग थी, लेकिन ताइवान को क्यों कब्जाना चाहता है चीन, चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों एक चीज है जिसका नाम है सेमीकंडक्टर। तो दोस्तों जो चिप इसे आप कह सकते हैं, जिसमें भारत भी 90% तक चाइना पर ही डिपेंड है। चाइना पर नहीं, वैसे तो दुनिया के जो सेमीकंडक्टर बनते हैं, जो चिप्स बनते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा बड़ा हाथ किसका है मैं आपको बता दूं, ताइवान दुनिया का पैंसठ परसेंट। ताइवान की एक कंपनी है जो दुनिया के पैंसठ परसेंट सेमीकंडक्टर यानी चिप बनाती है, जो अमेरिका, भारत और दूसरे देशों को वहां से एक्सपोर्ट की जाती है। यहां तक कि दुनिया की मोबाइल की सबसे बड़ी और सबसे उन्नत टेक्नोलॉजी वाली कंपनी जिसे हम आईफोन यानी एप्पल भी कहते हैं, उसमें भी अगर आप अंदर जाकर देखोगे तो उसमें भी जो चिप लगी होती है वो मेड इन ताइवान अभी तक उसमें लिखा आता है, आता था। लेकिन दोस्तों अब चाइना ने उस पर बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन कर दिया, तो अब उस पर मेड इन चाइना लिखा आएगा क्योंकि वहां पर वो जो चिप है वो ताइवान में बन रही है। अब दोस्तों यहां पर ताइवान पैंसठ परसेंट चिप का उत्पादन करता है। यही कारण है कि हाल फिलहाल में जो नैन्सी पेलोसी है, जो ताइवान की विजिट पर गई थी, उसने इस कंपनी में भी विजिट करी और इसने इस कंपनी को न्योता दिया कि चाइना आपको परेशान कर रहा है तो अमेरिका में आकर अपने जो कंपनीज हैं आप वहाँ पर इस्टेब्लिश करें और वहाँ पे चिप बनाएं, क्योंकि ये दुनिया की बहुत ही बड़ी कंपनी है। लेकिन दोस्तों चाइना किसी भी कीमत पर इस कंपनी को ताइवान से निकलने भी नहीं दे रहा है और ताइवान को ये भी बोल रहा है कि वो चाइना के अंडर में शामिल हो जाए। यानी ताइवान में कोई भी प्रोडक्ट बन रहा है तो चाइना उसे यही बोल रहा है कि कोई भी प्रोडक्ट अगर ताइवान में बनेगा तो उस पर मेड इन चाइना लिखा हुआ आना चाहिए। और दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ी बात है। दोस्तों billions of dollars, trillions of dollars का जो चिप का मार्केट है वो चाइना और ताइवान के कब्जे में इस समय पर है। यही कारण है कि कुछ ही समय पहले हमारी सरकार ने भी ये घोषणा की थी कि भारत में चिप निर्माण शुरू हो जाएगा। साथ ही दोस्तों अमेरिका की जो टक्कर चल रही है चाइना के साथ वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, क्योंकि चाइना इस समय पर आने वाले समय में अमेरिका की इकोनॉमी को भी पछाड़ सकता है जिस स्पीड से वो आगे बढ़ रहा है। अब देखिए दोस्तों, नो डाउट कि अमेरिका भी एक बहुत ही ज़्यादा चालाक देश है। अमेरिका भी दुनिया में अपना दबदबा कायम रखना चाहता है, लेकिन यहाँ पर दो बड़ी चीज़ें हैं। दो बड़ी चीज़ें कौन सी हैं? अमेरिका दुनिया पर अपना दबदबा कायम करना रख, करके रखना चाहता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं बात यही है कि अमेरिका जो संपन्न होगा उससे भारत को कई बार लाभ उठता है। जैसे अमेरिका की बहुत सारी कंपनीज इंडिया में इस्टेब्लिश्ड हैं, जिससे इंडिया में उन्हें रोजगार मिलता है। बहुत सारे लोग इंडिया से अमेरिका में नौकरी करने जाते हैं, वहाँ पर अच्छा पैसा कमाते हैं और वो जो पैसा है वो इंडिया में भेजते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ ही भले ही अमेरिका बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स करता हो, लेकिन अमेरिका संपन्न होगा तो उससे भारत को कई तरह से लाभ मिलता है। लेकिन जब चाइना ज़्यादा संपन्न होता है तो भारत को उससे किसी तरह का लाभ नहीं मिलता। बस इतनी चीज़ें हैं कि चाइना से सस्ते में चीज़ें यहाँ पर इंपोर्ट हो जाती हैं। और दोस्तों चाइना ताकतवर बनता है, चाइना हमारी एलओसी पर अटैक करता है तो चाइना के पास उन्नत हथियार होंगे तो हमें उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। चाइना के साथ, अमेरिका के साथ हमारा बॉर्डर शेयर नहीं है तो दोस्तों अमेरिका के साथ हमारी ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। यानी कुल मिलाकर बात यह है कि भले ही अमेरिका एक चालाक देश पहले से ही रहा हो, एक बड़ा बिजनेसमैन देश रहा हो, लेकिन अमेरिका की वजह से हमें कोई खास लॉस नहीं होता। अमेरिका कितना भी संपन्न क्यों ना हो जाए, लेकिन चाइना हमारा पड़ोसी देश है। अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में हमारे जो राज्य हैं, इन पर दबदबा कायम रखने की हमेशा चाइना कोशिश करता है। हमारे आसपास के जो देश हैं जैसे श्रीलंका है, नेपाल है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, इन सभी देशों को अपने आप में मिलाने की कोशिश करता है। इन सभी पर अगर इसने कब्जा कर लिया तो दोस्तों उसके बाद ऑब्वियसली ये भारत पर अपना दबदबा बनाने की कोशिश करेगा, जो कि लॉन्ग टर्म में इसी रणनीति में ये लगा हुआ है। चाइना बिल्कुल भी नहीं चाहता कि भारत आगे बढ़ सके। तो ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी, जिससे आपको ये पता चल गया होगा कि भले ही हम अमेरिका की कितनी भी बुराइयां कर लें, भले ही अमेरिका कितना भी शक्तिशाली देश हो जाए, उससे भारत को फायदा होगा, कोई ज़्यादा नुकसान वाली बात नहीं है। ऑब्वियसली अपनी तरक्की होगी तभी अमेरिका जैसे देश हमें सपोर्ट कर पाएंगे। तो अपनी तरक्की करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ही। तो इसी के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। हाल फिलहाल में बाइडेन सरकार ने, जो अमेरिका की सरकार है, उन्होंने 280 अरब डॉलर का एक बिल पास किया है और ये बिल यही है कि वहाँ पर चिप बनाया जाएगा, अमेरिका में चिप इंडस्ट्री को, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को बढ़ाया जाएगा और दुनिया में जो अभी पैंसठ परसेंट ताइवान में और 20 से 25 परसेंट चाइना में चिप्स का उत्पादन होता है, वो वहाँ से घटाकर चाइना के साथ सौदेबाजी, अमेरिका ताइवान के साथ सौदेबाजी करके ये सारे के सारे काम करके चाइना के मार्केट को खराब करेगा। मतलब चाइना में जो अभी चिप का उत्पादन हो जाएगा, हो रहा है, उसे तोड़ेगा और अपने देश में ज़्यादा से ज़्यादा चिप का उत्पादन करेगा। अब दोस्तों विशेषज्ञों का एक और भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर मानना है कि ज़्यादातर ग्लोबल कंपनियों ने अपना दूसरा सबसे बड़ा डिजाइन सेंटर भारत में बना रखा है। ऐसे में भारत और अमेरिका की सेमीकंडक्टर चिप पॉलिसी एक दूसरे की पूरक साबित होगी और इससे दोनों देशों को फायदा होगा। भारत सेमीकंडक्टर के मामले में आत्मनिर्भरता हासिल करने की पहले से कोशिश कर रहा है। इस बीच अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने अमेरिका में हाईटेक चिप के प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए 280 अरब डॉलर के एक बिल पर हस्ताक्षर किए हैं। अमेरिका भी सेमीकंडक्टर चिप के मामले में चीन पर अपनी निर्भरता घटाना चाहता है। एक्सपर्ट का मानना है कि अमेरिका के इस कदम से भारत को भी फायदा होगा और दोनों देशों में सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन प्रोग्राम को आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। और जो जितने भी अभी बड़े फ़ोन हैं जिनमें चाइना की चिप लगती है और गाड़ियों में भी लगती है, उस सब में घटौती आएगी, यानी चीन से इंपोर्ट कम होगा और हमारे देश का एक्सपोर्ट दूसरे देशों में बढ़ेगा, जिससे चीन का मार्केट टूटेगा। और दोस्तों चीन का गला घोटने के लिए या फिर आप कह सकते हैं चीन की बढ़ती ताकत को रोकने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी कदम है जो कि कुछ देशों के द्वारा उठाए जाने चाहिए कि चीन की जो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ती हुई इंडस्ट्री है उन्हें एक कड़ी टक्कर दी जाए, कड़ा कंपटीशन दिया जाए, जिससे चीन से इंपोर्ट करने के बजाय हम दूसरे देशों को वस्तुएं एक्सपोर्ट करें और चीन से जो भारत में भी अभी इंपोर्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है उसे कम किया जाए। यानी दोस्तों इंटरनेशनल लेवल पर चीन की कमर, जो मार्केट की कमर है, वो तोड़ने की भरसक कोशिश सबसे ज़्यादा इस समय पर भारत को करनी चाहिए, क्योंकि चीन से आने वाले समय में किसी को सबसे ज़्यादा नुकसान हो सकता है तो वो भारत को हो सकता है और भारत सरकार इस तरफ काम कर भी रही है, ये काफ़ी अच्छी बात है। केवल ये तो अभी एक चिप की बात हो गई, केवल चिप यानी सेमीकंडक्टर की बात ही नहीं है। अभी हाल फिलहाल में आपको पता होगा कि भारत ने एक बिल लेकर आ रही है और इस बिल के तहत 12,000 से नीचे की कीमत के जितने भी चाइनीज़ मोबाइल हैं उन सबको बैन कर दिया जाएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा कि 12,000 से नीचे के जितने भी मोबाइल हैं वो ज़्यादातर चाइना के ही हैं और ये एक बहुत बड़ा इंडिया का मार्केट है, वो सारे के सारे फ़ोन बिकने बंद हो जाएंगे। और 12,000 से ऊपर के जो फ़ोन है वो तो सैमसंग और दूसरी जो इंडियन कंपनीज हैं या दूसरी विदेशी कंपनीज हैं वो भी लेकर आ रही हैं। इससे चाइनीज़ मार्केट की फ़ोन में मोनोपोली खत्म हो जाएगी। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जिन पर आने वाले समय में इंडियन गवर्नमेंट जो है बैन लगा सकती है और उसमें 12000 से नीचे के क्यों, इसके लिए जो है बहाने होते हैं सरकार के पास की बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर बता पाएगी, जिससे कोई ऐसा इम्पैक्ट भी नहीं पड़ेगा। और ऑब्वियसली इस समय पर अमेरिका भारत के साथ मिलकर काम कर रहा है कुछ ऐसी चीज़ों पर जिससे चाइना के मार्केट को तोड़ा जाए। ये बहुत बड़ी इस समय पर बात है, भारत को फ़ायदा मिल रहा है कि अमेरिका चीन का उतना ही बड़ा दुश्मन बन चुका है जितना भारत चीन का बड़ा दुश्मन है। यानी दोस्तों अगर ऐसा ना होता तो मैं आपको बता रहा हूँ अभी भी भले ही भारत जो है कड़ी आंखें चाइना को दिखा रहा है, लेकिन इसका बहुत बड़ा फर्क पड़ता है जब अमेरिका जैसा कंट्री चीन के पूरी तरह तरह से खिलाफ है तो चाइना की ज़्यादा हिम्मत नहीं होती कि वो एलओसी पर ज़्यादा गड़बड़ कर सके। इन चीज़ों का यानी जो सामरिक मुद्दे हैं, यानी जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, इन चीज़ों का बहुत बड़ा दबाव पड़ता है ऐसे देशों के ऊपर ये सारी की सारी चीज़ें। तो ये काफ़ी अच्छी खबर है कि इससे आने वाले समय में चाइना का मार्केट टूट सकता है। थैंक यू दोस्तों, ऑल द वेरी बेस्ट. ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।